हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको Uttarakhand B.Sc nursing, paramedical, GNM, ANM किसी भी कोर्स के लिए आप अगर अप्लाई कर रहे हैं तो आप किस तरीके से घर बैठे अप्लाई कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। इसके लिए आप वीडियो के लास्ट तक बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सबसे पहले फ्रेंड्स आप क्या करेंगे, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएंगे। इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है वह है आपकी H N B U M U dot A C dot in. जैसे ही आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे पहुंचेंगे आपको क्या करना है, स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पे आपको सबसे पहला ऑप्शन मिलेगा नर्सिंग पैरामेडिकल एंट्रेंस एग्जाम 2024, आपको इसमें क्लिक करना है। फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप पहले वीडियो को पूरा कंप्लीट देख लें, सुन लें, समझ लें अच्छी तरह से, उसके बाद ही अपना फॉर्म फिल करें। अगर आपने कहीं पे कुछ मिस्टेक कर दी तो आपका पूरा साल बर्बाद हो जाएगा। एक साल आपको फिर वेट करना पड़ेगा, नेक्स्ट इसके जब फॉर्म आएंगे तभी आप फॉर्म फिल कर पाओगे। तो इसलिए पहले आप फॉर्म को पूरी अच्छी तरह से समझ लें, तभी आप अपना फॉर्म फिल करें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप क्या करेंगे, क्लिक here to register में क्लिक करेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे एक रजिस्ट्रेशन करना है, ठीक है। सबसे पहले आपको नेम ऑफ द कैंडिडेट पे यहाँ पे अपना नाम लिखना है। यहाँ पे आपको अपना डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट करना है। देन आपको यहाँ पे अपना 10 डिजिट का मोबाइल नंबर एंटर करना है। सेम मोबाइल नंबर आप यहाँ पे एंटर करेंगे। ऐसे ही आपको यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी एंटर करनी है। सेम ईमेल आईडी आपको यहाँ पे भी एंटर करनी है। देन आप सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे। फ्रेंड जैसे ही आप ओटीपी पे क्लिक करेंगे, आपके मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पे एक ओटीपी आया होगा, उसे आपको यहाँ पे एंटर करना है। देन आप सबमिट में क्लिक करेंगे। सबमिट में क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक चेक बॉक्स मिलेगा, आप इसमें क्लिक करेंगे, देन रजिस्टर में क्लिक करेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स आपके सामने कुछ इस टाइप का पेज ओपन होगा। यहाँ पे सबसे ऊपर आपका रजिस्ट्रेशन आईडी नंबर दिया है, इसे आप नोट डाउन कर लें, ठीक है। यहाँ पे कोर्सेज के नेम दिए हैं, B.Sc nursing, GNM, ANM, paramedical, जिस भी कोर्स के लिए आप अप्लाई करेंगे उसके सामने में यहाँ पे अप्लाई का ऑप्शन दिया है, आप इसमें क्लिक करके अपना फॉर्म फिल करेंगे। अभी हम सबसे पहले B.Sc nursing के लिए अप्लाई करेंगे, तो आप यहाँ अप्लाई वाले ऑप्शन में क्लिक करेंगे। अप्लाई में क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे कोर्स का नाम शो हो रहा होगा, जैसे हमने B.Sc nursing के लिए अप्लाई किया है, ठीक है। यहाँ पे सबसे पहले आपको फादर नेम एंटर करना है, उसके बाद आप यहाँ पे मदर नेम एंटर करेंगे। देन आपको यहाँ पे जेंडर सिलेक्ट करना है, नेशनलिटी आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है, डोमिसाइल ऑफ उत्तराखंड, क्या आप उत्तराखंड के निवासी हैं, अगर हैं तो आप येस में क्लिक करेंगे, नहीं है तो आप नो में क्लिक करेंगे, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे येस में क्लिक कर दिया, ठीक है। यहाँ पे आपको डोमिसाइल सर्टिफिकेट नंबर आपको लिखना पड़ेगा। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे कैटेगरी सिलेक्ट करना है, जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी, ईडब्ल्यूएस, जिस भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं आप यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। जैसे मैंने यहाँ पे एससी सिलेक्ट किया तो हमें यहाँ पे कैटेगरी सर्टिफिकेट नंबर एंटर करना पड़ेगा।
जनरल वालों को यहाँ पे कुछ भी एंटर नहीं करना है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे सब कैटेगरी दिया है, सब कैटेगरी से अगर आप बिलोंग करते हैं तो आप यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे, नहीं तो आपको यहाँ पे नन में क्लिक करना है। यहाँ पे आप अपना आईडी प्रूफ सिलेक्ट करेंगे, जैसे Aadhaar card, voter ID, driving licence, जो भी आईडी प्रूफ आपके पास है वो आप यहाँ से सिलेक्ट करेंगे और उसका नंबर आप यहाँ पे एंटर करेंगे। देन आप सेव एंड नेक्स्ट में क्लिक करेंगे। सेव एंड नेक्स्ट में क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे कम्युनिकेशन इंफॉर्मेशन फिल करनी है। सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना करस्पॉन्डेंस एड्रेस फिल करना है, ठीक है, और यहाँ पे आप परमानेंट एड्रेस फिल करेंगे। अगर आपका करस्पॉन्डेंस एड्रेस और परमानेंट एड्रेस सेम है तो आपको यहाँ पे एक चेक बॉक्स मिलेगा, आप इसमें क्लिक करेंगे तो ऑटो कॉपी होके परमानेंट एड्रेस में आ जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे अल्टरनेट मोबाइल नंबर एंटर करना है, जो भी आपका दूसरा मोबाइल नंबर है आप यहाँ पे एंटर करेंगे। यहाँ पे आपको तीन एग्जाम सेंटर सिलेक्ट करने हैं, जो भी आपके नियरेस्ट एग्जाम सेंटर है आप यहाँ पे देख के सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे फर्स्ट हल्द्वानी रख दिया, दूसरा अल्मोड़ा रख दिया, तीसरा देहरादून रख दिया। ऐसे ही आपके जो नियरेस्ट एग्जाम सेंटर है वो आप यहाँ से सिलेक्ट करके रख सकते हैं। देन आप सेव एंड नेक्स्ट में क्लिक करेंगे। सेव एंड नेक्स्ट में क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको क्वालिफाइंग इन्फॉर्मेशन फिल करनी है। सबसे पहले यहाँ पे पूछा गया है क्या आपकी क्लास ट्वेल्थ में इंग्लिश थी, तो आप यस में क्लिक करेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स अगर आपने क्लास ट्वेल्थ पास आउट कर लिया है तो आप पास में क्लिक करेंगे, नहीं तो आप अपीयरिंग में क्लिक करेंगे, ठीक है। यहाँ पे आपको क्लास ट्वेल्थ का रोल नंबर एंटर करना है। देन आपको यहाँ पे board from which the candidate has pass in qualifying exam, कौन से बोर्ड से आपने क्लास ट्वेल्थ पास आउट किया वो आपको यहाँ पे एंटर करना है। Uttarakhand board, CBSE board, ISC board, जो भी बोर्ड है आप यहाँ पे टाइप करेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे पूछा गया है कि कौन से स्टेट से आपने क्लास ट्वेल्थ पास आउट किया है, तो आप यहाँ पे स्टेट सिलेक्ट करेंगे। और यहाँ पे पूछा गया है कौन से स्टेट से आपने क्लास टेंथ पास आउट किया है। उसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पे ट्वेल्थ के मार्क्स की डिटेल फिल करेंगे। यहाँ पे आपको टोटल मार्क्स और यहाँ पे ऑब्टेन मार्क्स फिल करना है और यहाँ पे सब्जेक्ट वाइज आपको मार्क्स फिल करने हैं। जैसे फिजिक्स में आपके हंड्रेड में से कितने मार्क्स आए हैं आप यहाँ पे एंटर करेंगे। सेम इसी तरीके से केमिस्ट्री और बायोलॉजी के मार्क्स एंटर करेंगे। उसके बाद आप सेव एंड नेक्स्ट में क्लिक करेंगे। सेव एंड नेक्स्ट में क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स हम पहुंच गए अपने लास्ट स्टेप पे, जो है डॉक्यूमेंट अपलोड। यहाँ पे आपको फोटो और सिग्नेचर अपलोड करना है। फोटो और सिग्नेचर की जो साइज है वो टेन टू हंड्रेड के बी के बीच में होनी चाहिए, ठीक है। फोटो का जो बैकग्राउंड है वो वाइट होना चाहिए और जो सिग्नेचर है वो वाइट पेपर पे ब्लैक इंक पेन से किया हुआ होना चाहिए। फोटो और सिग्नेचर अपलोड करने के बाद आप यहाँ प्रीव्यू में क्लिक करेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स कुछ इस टाइप का इंटरफेस आपके सामने शो हो रहा होगा। आप इसे एक बार बारीकी से चेक कर लें, कहीं पे आपसे कोई मिस्टेक हुआ है तो आप उसे करेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए जहाँ पे पर्सनल इंफॉर्मेशन लिखा है उसके बगल पे एक पेंसिल का ऑप्शन मिलेगा, आप इसमें क्लिक करके कोई भी चीज़ आपको करेक्ट करना है आप करेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो इसे आप एक बार बारीकी से चेक कर लें। यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन शो हो रही होगी, आप इसे देख सकते हैं। अगर सारी डिटेल सही है तो आपको यहाँ पे एक चेक बॉक्स दिख रहा होगा, आप इसमें क्लिक करेंगे। उसके बाद आप सबमिट में क्लिक करेंगे। सबमिट में क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स हमें यहाँ पे फीस सबमिट करनी है। जो जनरल कैटेगरी है उनके लिए यहाँ पे टू थाउजेंड रुपीज़ है, तो वो टू थाउजेंड रुपीज़ यहाँ पे पे करेंगे। एस सी एस टी के लिए फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ फी है। उसके बाद आप यहाँ प्रोसीड टू पेमेंट में क्लिक करेंगे। प्रोसीड टू पेमेंट में क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए आपको कार्ड का ऑप्शन दिया गया है, ठीक है। कार्ड के माध्यम से भी आप पेमेंट कर सकते हैं, नेट बैंकिंग के माध्यम से भी आप पेमेंट कर सकते हैं और यहाँ पे यूपीआई का ऑप्शन भी दिया गया है। अब देखिए फ्रेंड्स, अगर आपको सेम रजिस्ट्रेशन आईडी से दूसरा फॉर्म फिल करना है, जैसे जीएनएम हो गया, एएनएम हो गया या पैरामेडिकल के लिए अप्लाई करना है, तो आप कैसे करेंगे। यहाँ पे आपको अपना रजिस्ट्रेशन आईडी जो मैंने आपसे कहा था नोट डाउन कर लें। अगर आपने नोट नहीं किया है तो आपकी ईमेल आईडी पे भी रजिस्ट्रेशन आईडी नंबर आया होगा, आप वहाँ पे जाकर भी अपना रजिस्ट्रेशन आईडी नोट कर सकते हैं। तो रजिस्ट्रेशन आईडी आपको यहाँ पे एंटर करना है, यहाँ पे आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ एंटर करना है। उसके बाद आप सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे। आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आया होगा, उसे आपको यहाँ पे एंटर करना है। देन आप लॉगिन में क्लिक करेंगे। लॉगिन में क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स कुछ इस टाइप का पेज यहाँ पे ओपन हो जाएगा। अब आप दूसरे कोर्स के लिए अप्लाई कर रहे हैं, जैसे यहाँ पे जीएनएम, एएनएम, पैरामेडिकल, तो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे जीएनएम के लिए कर दिया तो अप्लाई में क्लिक करेंगे। फिर से आपको वही इन्फॉर्मेशन यहाँ पे फिल करनी है जैसे हमने B.Sc Nursing में किया था। सेम उसी तरीके से आपको यहाँ पे अपनी डिटेल फिल करनी है। सबसे पहले आपको यहाँ पे personal information, communication information, qualification information आप यहाँ पे फिल करेंगे, डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे, फोटो और सिग्नेचर आप लोगों को अपलोड करना है, देन आप फीस सबमिट करेंगे। तो प्रोसेस सबकी सेम है, इसी तरीके से आपको ये फॉर्म फिल करना है। आई होप कि फ्रेंड्स आपको इस वीडियो के माध्यम से समझ में आ गया होगा किस तरीके से आप फॉर्म फिल करेंगे।